नमस्कार में हूँ दबांजली मुईत्रा बिग बॉस चौधा के कंटेस्टेंट राहूल वैजे इन दनों काफी चर्चा में बिग बॉस हाउस में अपनी बहतरीन छवी के साथ साथ राहूल ने कुछ ऐसा कर दिखाया जिसकी चर्चा हर तरफ बड़े ही जोरों-शोरों से हो रही दरसल राहूल ने बिग बॉस चौधा के घर में यानी नाशनल टेलिविजन पर एक लड़की के लिए अपने प्यार का इजहार कर दिया दरसल हाली में बिग बॉस मेकर्स ने इसका प्रोमो भी रिलीज किया जिसमें राहूल वैदि दिशा से अपने प्यार का इजहार कर दे हैं और सिर्फ पूछते हैं Will you marry me? जी है, राहुल वैदी ने न सर्फ यहां अपने प्यार का इसहार किया बलकि उन्हें नैशनल टेलिविजन पर शादी के लिए भी प्रपोस कर दिया जिस लड़की को राहुल ने प्रपोस किया, उनका नाम है दिशा परमार तीवे अक्ट्रिस दिशा परमार ही राहुल की वो समवन स्पेशल है जिनके साथ राहुल अपनी पूरी जिल्लीगी गुजारना चाहते है राहुल के से ऐलान के बाद अब लोग ये जानने के लिए उपसुख है कि आखरकार दिशा परमार है कौन और राहुल आज ही क्यों उन्हें प्रपोस करें है दिशा परमार का जन 11 नवेंबर 1994 में दिल्ली में हुआ यानी 11 नवेंबर को दिशा का जन दिल यही वज़ा है कि राहुल ने 11 को उन्हें प्रपोस करने का फैसला किया एक्ट्रिस की स्कूली पढ़ाई दिल्ली के साधू वास्वानी इंटरनाशनल स्कूल से हुई हायर सेकेंडरी स्कूल की पढ़ाई के दौरान दिशा ने डांस कॉम्पेटिशन, प्ले और फैशन शोज में हिस्सा लेना शुरू कर दिया इसी दौरान उन्होंने राजश्री प्रडक्शन के सीरियल प्यार का दर्ध है मीठा मीठा के लिए ओडिशन दिया है और वो सिलेक्ट हो गए सीरियल में सिलेक्ट होने के बाद दिशा ने पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी और इसमें लीड रोल ने भाया इस वक्त दिशा सिर्फ 17 साल की था इसके बाद दिशा जी टीवी के सीरियल वो अपना सामे भी नजर आए साल 2019 में दिशा और राहुल ने याद तेरी गाने में साथ काम किया जिसे राहुल ने ही गाया था इस गाने में दोलों की केमिस्ट्री लोगों को काफी पसंद आई थी राहुल और दिशा करीब दो साल से एक दूस्टे को जानते हैं इंस्ट्रेग्राम पर दोलों की साथ में कुछ पोटोस भी हाला कि दोलों के अफैर को लेकर कभी ऐसी कोई चर्चार नहीं थी लेकिन अब राहुल ने दिशा के लिए खुल कर अपने प्यार का इजहार कर दिया और शादी के लिए प्रपोस कर दिया अब देखना यह है कि राहुल के प्रपोसल का दिशा क्या जवाब देए